हाँ जी के में हो सारे मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं पंसला व्लॉग्स और आज की वीडियो में मैं कई सारे प्रोड़क्ट्स हैं वैसे तो यहां पर सबका एक एक करके रिव्यू बनाऊंगा लेकिन स्टार्ट करते हैं इससे इसका नाम है एक्स सिगनेचर की और टकन मैंने कुमा दिया है तो ऐसी कुछ बॉटल है इसकी मैटल केन है और यह कुछ 150 ml के आसपास है और मुझे मिला कुछ 190 रूपीज के आसपास और इसकी जो है पैकेजिंग ऐसी है और इसका स्प्रेयर जो है वह तो एक्टमाइजर इसका काफी अच्छा जो है वो म दाल चेनी की खुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष मौडरेट सी है इतनी ज्यादा स्ट्रॉंग नहीं है सिनिमन की जो दालचेनी की खुशिबू है इसमें फिर उसके बाद जो इसका मिडल नोट है वो है सेंडल वुड का और सेंडल वुड जो है वो उसकी स्मेल भी काफी अच्छी आती रहति है और जो इसका बे based note है वो मिला है और वrench और सेंडल वुड जो है वहापको टूरो ब्रॉट जितना टाइम यह यह लाश्ट करता है तो आपको वह दोनों चीजे कोके जो हो आती रहती है और कि थोड़े टाइम बाद जो है स्मेल वह छट जाती है चली जाती है यह फ्रेश है जब आप इसको अपलाई करोगे तो आप फ्रेश फील करोगे लेकिन फ्रेश होने के साथ साथ यह एक वुडी और एक तरह से कहलो के वार्म सी स्मेल है और अभी इसकी बात कर लेते हैं इसक इसकी काफी अच्छी है एक डेढ़ घंटे तक जो है वो प्रोजेक्ट करता है और आपके हाथ के दाइरे जतना ऐसे खुले हाथ जतना और फिर उसके बाद अगर आपने कपड़ों पर स्प्रेय किया है तो आपको मेरे ख्याल से आठ गंटे तक नौ गंटे तक भी जो है लॉंजिविडी दे देगा और अगर आपने स्किन पर जो है वो प्रेय किया है तो यह फिर बाद में क्लोज तो स्किन हो जाता है थोड़े टाइम के बाद मेरे ख्याल से तीन घंटे के आसपास के बाद और इसका ट्रेल जो है ट्रेल इसका स्याज काफी अच्छा है और अ मैं लगानेunya वाला पर्फ्यूम नहीं है इसकी स्मयल जो है वो स्इची सूइट और वुडी है और यह थंडिया शाम है थंडी शाम है तो आप अपलाई कर सकते हो लेकिन गर्मियों में मैं इसको recommend नहीं करूँगा इसकी smell जैसे सहाब से है और सर्दियों में आप इसको use कर सकते हो daily भी use कर सकते हो और ये एक warm smell है तो इसलिए सर्दियों में अगर आप use करोगे तो अच्छा रहेगा अगर आपकी जो है वो 16 प्लस है तो आप इसको apply कर सकते हो तो अच्छी लगेगी आपके ओपर ये smell और ज्यादा strong भी नहीं है ज्यादा mild भी नहीं है और तो कुछ नहीं कुछ बचा तो नहीं है इसके बारे में बताने के लिए तो अगर आप सर्तियों के लिए कोई perfume डूंड रहे है डेली यूजेज के लिए तो आपके लिए यह अच्छा जो है वो option रह सकता है और अगर अभी के time के हिसाब से अगर आपको चाहिए इसी series में तो इसके और भी कई सारे variant है तो उन में से देखके आप और एक ओशन है शायद और एक ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल करके कोई है मुझे उसका पूरा नाम नहीं बता लेकिन वह ट्रॉपिकल फ्रेक्रेंस ऐसे बता रहा हूं कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्लीज लाइक कीजिए अगला जो है वह रिव्यू किस प्रफ्यूम पे किस प्रडॉक्ट के उपर बतना हूं मैं तो मुझे आप कमेंट करके बता सकते हो और अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प किस दיip किस देष्ट हैfinder मीं पे किस प्रफ्यूम प्रफ्यूम जो है तो भी होवाई उसे थे जबशे की सरके सकते हो यह वीडियों मैं तो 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 सि दो फित्ट